हमारे हिंदुस्तान में अधिक्तम जनता गरीब है और इन गरीब जनता के लिए हर सरकार, प्रदेश की सरकार हो, सेंटरल गर्मेंट हो, वेलफेर स्कीम्स चलाते आ रहे हैं काफी दिनों से आज पूरे हिंदुस्तान बर में एक ऐसा माहोल बीजेपी पार्टी बना रही है, या सेंटरल गर्मेंट बना रही है, कि जो वेलफेर स्कीम्स गरीब लोगों को देते हैं, वो कहते हैं, इनको फ्रीबी के नाम से बुला रहे हैं आजकल, और बोल रहे हैं कि ये फ्रीबी न दस लाग करोड का जो करजा माफी किया है, जो कॉर्परेट आदमी हैं, जिनोंने बैंक्स को लूट के गए हैं, उनको जो माफी किया, उसको फ्रीबी बुलाते हैं, जो वेलफेर स्कीम होता है गरीब आदमी के लिए, उनके हेल्थ के लिए, उनके केती के लिए, बच्चो नहीं बोले जा सकते हैं, ये freebie नाम पहले आप बंद कर दीजे, गरीब को insult करना बंद कर दीजे, दूसरी बात ये है, प्रदेश जो चलाती है welfare scheme, आप उनको support कीजे, अगर आप उनको support नहीं करना चाहते हैं, तो भी प्रदेश को independence दे दीजे, कि वो अपने आप में चला ले जैसे तिलंगाना में हम चलाते हैं, हम राइतु बंदू scheme देते हैं, बच्चों को free में पढ़ाते हैं, health का अच्छा schemes हैं, हमारे यहाँ 1000 scheme चलते हैं, और कला पैसा देश बर में एक माहौल बना के, ये सारे schemes बंद करने के लिए, प्रदेश के सरकारों के उपर, जो हैं, उन से हमारे जो intelligence यह हैं, उन सबसे भी मैं request करती हूं, this is the occasion, this is the time, please speak out and make sure that the welfare schemes of any state will continue.